नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Raju SIR के नाम से इस यूट्यूब चैनल के अंदर। एमसीक्यू वीडियो इस स्टडी के अंदर एक और नए एमसीक्यू वीडियो हम लेके आए हैं HSSC CRPF MP-CHO के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू में, जिसमें कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू विद रैशनल है हम यहाँ पे सॉल्व करने वाले हैं। तो बस जुड़े हुए रहिए, पूरा वीडियो जरूर देखें। पीडियाट्रिक नर्सिंग आज हमारा सब्जेक्ट रहेगा, उसके कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू हम विद रैशनल सॉल्व करने वाले हैं। आपसे गुजारिश, फटाफट से लिंक को शेयर कर दीजिए, चैनल को लाइक कर दीजिए और मैक्सिमम लोगों को फटाफट से कनेक्ट कर दीजिए, ताकि इस बेहतरीन क्लास का जो फायदा है वो मैक्सिमम लोग उठा सके। और आप लोगों से गुजारिश, कमेंट बॉक्स में अपने जवाब को कंटिन्यू करिए और अपने आप को थोड़ा कॉन्फिडेंट करिए। तो चलते हैं एक नए क्लास की ओर, एक नए एमसीक्यू सेशन की ओर। All the best. Question है, children generally double their birth weight by five month of age, this is an example of. कोई चिल्ड्रन है वो जनरली डबल हो जाता है उनका बर्थ वेट पाँच महीने की उम्र पे। Normal birth weight at birth जो है वो थ्री के जी होता है और पाँच महीने की उम्र पर ये सिक्स के जी हो जाता है। तो पाँच महीने की उम्र पे, पाँच से छह महीने की उम्र पे हम नॉर्मली पढ़ते हैं कि बर्थ वेट क्या हो जाता है, डबल हो गया। तो ये बर्थ वेट क्या हो गया, डबल। तो क्वेश्चन ने पूछा ये जो बर्थ वेट डबल हुआ है ये किसका एग्जाम्पल है, डेवलपमेंट का, हेरिडिटी का, स्टेट ऑफ हेल्थ का, फिजिकल ग्रोथ का। बहुत बढ़िया, फटाफट से जवाब लिखिए, फटाफट से। बहुत बढ़िया, मैक्सिमम पीपल बिल्कुल करेक्ट जवाब की तरफ है। ग्रोथ जो है, ग्रोथ जो है वो इंडिकेट करता है वेट, लेंथ, हेड सर्कमफ्रेंस, ये सब जो होते हैं वो फिजिकल ग्रोथ को इंडिकेट करते हैं। तो यहाँ पे वेरी गुड, करेक्ट आंसर है D, physical growth. Physical growth जो है उसका एग्जाम्पल है बर्थ वेट का डबल होना, वेट का बढ़ना, फिजिकल ग्रोथ है बॉडी का। तो डी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है, बर्थ वेट का डबल होना, it's a physical growth. तीन दिन के बाद में बर्थ जो है, बर्थ के तीन दिन के बाद में जो हीमोग्लोबिन है उसकी वैल्यू न्यूबॉर्न की कितनी होगी? Three days after birth the haemoglobin of a newborn is, आपको बताना है जन्म के तीसरे दिन हीमोग्लोबिन की वैल्यू कितनी होगी। 14 gram percentage, 16 gram percentage, 18 gram percentage, 20 gram percentage. चार ऑप्शन है यहाँ पे। जन्म के तीसरे दिन हीमोग्लोबिन की वैल्यू पूछी है, फटाफट से जवाब लिखिए। कुछ लोगों ने जवाब सी, कुछ ने डी लिखा है, कुछ लोग बी भी जवाब बोल रहे हैं, लेकिन आंसर तो एक होगा कोई भी। अगर हम हीमोग्लोबिन की बात करें तो जन्म के समय हीमोग्लोबिन की वैल्यू जो होती है वो लगभग 17 टू 20 ग्राम परसेंटेज होती है। तो एट बर्थ अगर हीमोग्लोबिन पूछा जाता तो शायद जवाब डी या सी बनता, क्योंकि ये जन्म के समय हीमोग्लोबिन होता है। उसके बाद में हम सबको पता है कि हीमोलाइसिस होता है और फिजियोलॉजिकल हीमोलाइसिस होता है ये नॉर्मली जो आरबीसी के नंबर ज्यादा होते हैं वो आरबीसी टूटती है, और हीमोलाइसिस की वजह हीमोग्लोबिन की वैल्यू जो है इस रेंज से घट के कोई हो जाती है, मतलब कम हो जाती है। तो 70 से कम होता है 16, 14 बहुत ज्यादा कम वैल्यू है। तो यहाँ पे 3 दिन का हीमोग्लोबिन अगर हमको पूछा है तो जवाब क्या बनना चाहिए, बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है, 16 ग्राम परसेंटेज। 3 दिन का हीमोग्लोबिन परसेंटेज वैल्यू पूछी है न्यूबॉर्न के अंदर, तो आपका करेक्ट आंसर होना चाहिए 16 ग्राम परसेंटेज थर्ड डे हीमोग्लोबिन की वैल्यू न्यूबॉर्न बेबी के अंदर। A neonate weighing less than 2500 gram, एक नियोनेट जिसका वजन 2.5 केजी से कम है, 2500 ग्राम से कम है, at birth irrespective of the gestational age refer to, बिना गेस्टेशनल एज को ध्यान में रखे हुए इस वजन को अगर ध्यान में रखें तो इस वजन के लिए क्या हम रेफरेंस देंगे, क्या चीज रेफर करेंगे। फर्स्ट ऑप्शन है small for gestational age, preterm baby, low birth weight baby, intrauterine growth retardation. चार ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं। बच्चे का बर्थ वेट 2500 ग्राम से कम है, फटाफट से जवाब लिखिएगा। पहला ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है small for gestational age, S G A कहते हैं इसको। दूसरा यहाँ पे है प्रीटर्म, तीसरा है एलबीडब्ल्यू और चौथा है आईयूजीआर, इंट्रायूट्राइन ग्रोथ रिटार्डेशन। तो देखिएगा जिस बच्चे का बर्थ वेट, जिस बच्चे का बर्थ वेट गेस्टेशनल एज को ध्यान में नहीं रखते हुए वेट के बारे में हम बात करते हैं और 2.5 केजी से कम वजन होता है उस बच्चे को, बहुत ही बढ़िया, सी यहाँ पे करेक्ट आंसर है, एलबीडब्ल्यू बेबी बोलेंगे, लो बर्थ वेट बेबी बोलेंगे। हालाँकि एलबीडब्ल्यू बेबी होना का रीजन आईयूजीआर हो सकता है, लेकिन यहाँ पे कारण नहीं पूछा है, हमसे ये पूछा कि जिसका वजन 2.5 किलो से कम है उसको एट बर्थ हम क्या बोलेंगे, तो उस बच्चे के लिए हम सबसे अच्छा टर्म काम में लेंगे एलबीडब्ल्यू। ये स्मॉल फॉर गेस्टेशनल एज हो सकता है, लेकिन हम गेस्टेशनल एज को यहाँ ध्यान में रख ही नहीं रहे, प्री टर्म है नहीं क्योंकि गेस्टेशनल एज दी हुई नहीं है। हाँ, लो बर्थ वेट बेबी और आईयूजीआर दोनों हो सकता है, लेकिन इसमें सबसे अच्छा answer low birth weight baby माना जाएगा क्योंकि बच्चा जो है उसका वजन 2.5 किलो से कम है, ये हमें पूछा गया था। तो सी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। डी भी आंसर बन सकता है, लेकिन दोनों में कंपेयर करें तो सबसे अच्छा आंसर सी है। When playing with children, a toddler play can best be described. जब आप चिल्ड्रन के साथ में खेलते हैं तो यहाँ पे पूछा जो टोडलर के अंदर प्ले पाया जाता है उस प्ले को किस नाम से जाना जाएगा। ऑप्शन है parallel play, cooperative play, therapeutic play, both A and C. फटाफट से अपना जवाब लिखिएगा। टोडलर के अंदर कौन सा प्ले होता है? मैक्सिमम लोगों ने ए जवाब लिखा है पैरेलल प्ले, ये खोटा जवाब है। थोड़ा ढंग से पढ़े क्वेश्चन को, थोड़ा ढंग से पढ़े ऑप्शन को। जब आप चिल्ड्रन के साथ खेल रहे हैं तो टोडलर के अंदर प्ले पूछा है और उसको किस तरीके से डिस्क्राइब करेंगे। तो यस, ये बात बिल्कुल करेक्ट है कि टोडलर के अंदर पैरेलल प्ले पाया जाता है, पर इस पैरेलल प्ले का ही दूसरा नाम है थेराप्यूटिक प्ले। पैरेलल प्ले जो है इसी का दूसरा नाम है थेराप्यूटिक प्ले। तो ए और सी जो है वो दोनों ही ऑप्शन करेक्ट है जो ऑप्शन डी के अंदर है। तो both A and C, D यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है।
पैरेलल प्ले और थेराप्यूटिक प्ले दोनों ही करेक्ट आंसर है। तो डी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। टोडलर के प्ले को हम बेस्ट डिस्क्राइब कर सकते हैं कि it is a parallel play and therapeutic play. D is the correct one. Play के जो हम टाइप पढ़ते हैं वो नॉर्मली जो इन्फेंट एज का बच्चा होता है उसमें ऑन लुकर और सॉलिटरी प्ले होता है। टोडलर के अंदर जो है पैरेलल प्ले देखने को मिलता है। प्री स्कूल एज के अंदर जो है एसोसिएटिव प्ले होता है और स्कूल एज के अंदर कोऑपरेटिव प्ले वहां पे देखने को मिलता है। टोडलर एज में पैरेलल प्ले, उसी का दूसरा नाम है थेराप्यूटिक प्ले। तो करेक्ट आंसर क्या बन गया? D. Which of the following finding in a newborn baby girl is normal. यहाँ पे क्वेश्चन ने पूछा कि जो न्यू बॉर्न बेबी गर्ल है उसके अंदर जो कुछ नीचे फाइंडिंग दी हुई है, इन फाइंडिंग में कौन सी फाइंडिंग जो है वो नॉर्मल है। न्यू बॉर्न बेबी गर्ल है उसमें कौन सी फाइंडिंग नॉर्मल है। फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे दिया है respiratory rate of 70 breath per minute. Second option है yellow skin tone at 12 hours of age. Third है per vaginal bleeding at second day of life. Fourth है bleeding from umbilicus at birth. फटाफट से जवाब लिखिएगा। Normal new born baby girl, normal कौन सी फाइंडिंग है एक न्यू बॉर्न बेबी गर्ल के अंदर? तो देखिएगा पहला ऑप्शन है respiratory rate 70 breath per minute. अच्छा, मैक्सिमम लोग बिल्कुल करेक्ट आंसर की तरफ जा रहे हैं। तो पहला ऑप्शन है रेस्पिरेटरी रेट 70, तो कि ज्यादा है, तो ये नॉर्मल नहीं है। रेस्ट के समय 70 होना अबनॉर्मल है। येलो स्किन का कलर है 12 घंटे पे, ये भी अबनॉर्मल है, इसको पैथोलॉजिकल जॉन्डिस कहते हैं। तो ए और बी दोनों ही ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट नहीं है, ये नॉर्मल नहीं है, दोनों ही अबनॉर्मल है। डी ऑप्शन लिखा हुआ है bleeding from umbilical as birth, umbilical से किसी भी तरह की ब्लीडिंग कभी भी नॉर्मल नहीं होती है। तो ए, बी और डी तीनों ही ऑप्शन जो है वो खोटे हैं, क्योंकि रेस्पिरेशन रेट, येलो टोन और ब्लीडिंग अम्बिलिकल गलत है। Per vaginal bleeding at second day of life, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर है। किसी फीमेल चाइल्ड के अंदर बर्थ के दूसरे दिन पर वेजाइनल अगर ब्लीडिंग हो रही है उसके लिए एक टर्म काम लेते हैं, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार, इसको बोलते हैं pseudo menstruation. Menstruation, pseudo menstruation कहते हैं इसको साहब। स्यूडो मेंस्ट्रुएशन का मतलब होता है फॉल्स मेंस्ट्रुएशन। मेंस्ट्रुअल साइकिल की स्टार्टिंग जो होती है वो फीमेल बेबी के अंदर जो है मेनार्ची से होएगी जब प्यूबर्टी आएगी, लेकिन यहाँ पे पर वेजाइनल ब्लीडिंग अगर फीमेल चाइल्ड को हो रही है तो ये स्यूडो मेंस्ट्रुएशन के अंदर काउंट होगा और ये मैटरनल हार्मोन के विड्रॉल इफेक्ट के कारण होता है, किसी इलाज की जरूरत नहीं रहती है, ऑटो रिजोल्व हो जाता है 2-3 दिन के अंदर। तो सी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। Per vaginal bleeding pseudo menstruation को इंडिकेट करता है और ये फीमेल चाइल्ड में नॉर्मल है at birth. An assessment of a baby weighing 4 kg delivered by a diabetic mother include. एक 4 किलो का बच्चा है, 4 किलो उसका वजन है एट बर्थ, और डायबिटिक मदर का ये बच्चा, डायबिटिक वुमन जो है उसने इस बच्चे को डिलीवर किया है। अब क्वेश्चन ने पूछा है कि उसमें कौन सा असेसमेंट आप करेंगे, blood glucose level, blood sodium level, lipid profile, serum bilirubin level.
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत ही शानदार, excellent, maximum people are correct. देखिएगा सोडियम और लिपिड का तो कोई मतलब ही नहीं है। हाँ, उस बच्चे में जॉन्डिस और हाइपोग्लाइसीमिया दोनों ही होने की संभावना है, लेकिन जब स्पेसिफिक करके डायबिटिक मदर लिखा है तो हम हाइपोग्लाइसीमिया के बारे में सोचते हैं, इससे बिलिरुबिन भी आंसर नहीं बनेगा। तो डेफिनेटली करेक्ट आंसर क्या है? ए। और ए आंसर में यहाँ पे क्या लिखा है कि हम उस बच्चे का क्या चेक करेंगे, सीरम ब्लड ग्लूकोज लेवल, और ये जो है उसका वजन ज्यादा है इसलिए डायबिटिक मदर का बच्चा हाइपोग्लाइसीमिया में जाता है, तो उसको असेस करेंगे हाइपोग्लाइसीमिया के लिए। बहुत ही बढ़िया, ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। Which of these is not a congenital heart disease? यहाँ पे क्वेश्चन ने पूछा है कौन सी कंजेनाइटल हार्ट डिजीज नहीं है, not a congenital heart disease. Congenital heart disease कौन सी नहीं है? कंजेनाइटल हार्ट डिजीज जो होती है जो जन्म से प्रेजेंट होती है हार्ट में मालफॉर्मेशन की वजह से, तीन तरह की होती है, एसाइनोटिक, साइनोटिक और ऑब्स्ट्रक्टेड। जो एसाइनोटिक कंजेनाइटल हार्ट डिजीज होती है उसके अंदर तीन हम पढ़ते हैं, एएसडी, वीएसडी और पीडीए। ये तीन एसाइनोटिक हार्ट डिजीज होती है। जो साइनोटिक हार्ट डिजीज होती है उसमें चार हम पढ़ते हैं, tetralogy of Fallot, tricuspid atresia, truncus arteriosus, transposition of great arteries. और जो ऑब्स्ट्रक्टेड हार्ट डिजीज होती है वो तीन तरह की होती है, mitral stenosis, aortic stenosis, pulmonary stenosis और इसके अलावा कोएरेक्टेशन ऑफ एओर्टा। ये ऑब्स्ट्रक्टेड कंजेनिटल हार्ट डिजीज है। तो यहाँ पे पूछा है कौन सी नहीं है, तो आप देख सकते हो एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट और कंजेनिटल हार्ट डिजीज में आता है, एएसडी कहते हैं इसको। Tricuspid atresia, TA, tricuspid atresia यहाँ पे आती है, टेट्रालॉजी ऑफ फैलट, टॉफ ये भी आती है। तो एएसडी भी है, टीए है, टीओएफ है, ये तीनों ही एसाइनोटिक हार्ट डिजीज और साइनोटिक हार्ट डिजीज के एग्जाम्पल है। लेकिन ये जो बी ऑप्शन है इस्केमिक हार्ट डिजीज, ये कंजेनिटल हार्ट डिजीज नहीं है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर बहुत ही बढ़िया, मैक्सिमम लोगों ने सही दिया, बी यहाँ पे है। इस्केमिक हार्ट डिजीज जो होती है वो एक्वायर्ड टाइप की कंजेनिटल हार्ट डिजीज है, सॉरी एक्वायर्ड टाइप की हार्ट डिजीज है, it's not a congenital heart disease, जिसमें कोरोनरी आर्टरी के फ्लो में कहीं ऑब्स्ट्रक्शन होने की वजह से हार्ट में इस्कीमिया होता है और एंजाइना और एमआई वहां पे प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो बी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। A common finding in most children with cardiac malformation, common finding पूछी है, बहुत सारे मोस्ट ऑफ चिल्ड्रन में ये कॉमन फाइंडिंग देखने को मिलती है कार्डियक एनोमली की। तो कौन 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 सी कॉमन फाइंडिंग कार्डियक एनोमली वाले बच्चों में देखने को मिलती है? जिन बच्चों को कार्डियक हार्ट डिजीज होती है, आइदर ए साइनोटिक और साइनोटिक, उनमें कॉमन फाइंडिंग क्या देखने को मिलती है? बच्चे मेंटली रिटार्ड होते हैं, एमआर लिखा हुआ है, डिलेड फिजिकल ग्रोथ होती है, cyanosis and clubbing of finger tip होते हैं, फैमिली हिस्ट्री उनकी कार्डियक एनोमली की होती है। फटाफट से जवाब लिखिए।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। लेकिन कुछ लोग खोटा जवाब लिख रहे हैं, सी यहाँ आंसर नहीं रहेगा। साइनोसिस और क्लबिंग सिर्फ साइनोटिक हार्ट डिजीज को बोलते हैं, यहाँ साइनोटिक या साइनोटिक दोनों को मिला के बोला गया है। तो अगर हार्ट डिजीज साइनोटिक होगी या एसाइनोटिक होगी, अल्टीमेटली बॉडी के सेल और टिश्यू को प्रॉपर अमाउंट में ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं होती है, और सेल और टिश्यू को ऑक्सीजन जब मिलती नहीं है तो सेल का डिवीजन प्रॉपरली नहीं होता है, और सेलुलर डिवीजन अगर प्रॉपरली नहीं होगा तो ग्रोथ प्रॉपरली नहीं होगी। तो हर बच्चा जो कि कोई कार्डियक एनोमली से सफर कर रहा है उसकी फिजिकल ग्रोथ जो है वो अच्छी नहीं होती है, तो डिलेड हो जाएगी फिजिकल ग्रोथ। तो बी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है, फिजिकल ग्रोथ इन बच्चों की डिलेड देखने को मिलेगी। तो वो बच्चे जो कॉमनली कार्डियक एनोमली से सफर करते हैं उनमें कॉमन फाइंडिंग जो रहेगी वो रहेगी delayed physical growth. B is the correct one. बहुत ही बढ़िया, very good. Which of the following organism is responsible for the development of rheumatic fever? Rheumatic fever inflammatory fever होता है, उसका रेस्पॉन्सिबल कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म यहाँ पे पूछा है। रूमेटिक फीवर का causative organism staphylococcal pneumoniae, haemophilus influenza, group A beta haemolytic streptococcus, staphylococcus aureus. Rheumatic fever का कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म, रूमेटिक फीवर एक इंफ्लामेटरी फीवर है, सोर थ्रोट की हिस्ट्री होती है रूमेटिक फीवर वाले मरीज के अंदर, और वो सोर थ्रोट है एक बैक्टीरियल के कारण होता है, उस बैक्टीरिया का नाम है। बहुत ही बढ़िया, मैक्सिमम पीपल बिल्कुल करेक्ट है, सी यहाँ पे करेक्ट आंसर है, group A beta haemolytic streptococcal bacteria. Sore throat करता है ये बैक्टीरिया। सोर थ्रोट करने के दो से चार सप्ताह बाद में ये बैक्टीरिया ऑटो इम्यून डिजीज करता है, कनेक्टिव टिश्यू को अफेक्ट करता है। बीमारी का नाम है रूमेटिक फीवर, जिसके अंदर हार्ट, ब्रेन, जॉइंट्स और स्किन के ऑर्गन अफेक्ट होते हैं और उनके अंदर इंफ्लामेटरी चेंजेस आते हैं। तो सी यहाँ पे करेक्ट आंसर है, group A beta haemolytic streptococcal bacteria. The symptom of moderate dehydration in a child, किसी भी बच्चे में, चाइल्ड में मॉडरेट डिहाइड्रेशन के सिम्टम पूछे। डिहाइड्रेशन की तीन कैटेगरी होती है, no dehydration, mild to moderate dehydration और सीवियर डिहाइड्रेशन। यहाँ पे मॉडरेट डिहाइड्रेशन के सिम्टम पूछे गए हैं। जब भी डायरिया या वॉमिटिंग होती है तो बॉडी में फ्लूइड की डेफिशिएंसी हो जाती है, उसको डिहाइड्रेशन कहते हैं। ये डिहाइड्रेशन तीन तरीके का होता है, no dehydration, mild to moderate और सीवियर डिहाइड्रेशन। तो पहला ऑप्शन यहाँ पे दिया है फ्लैट फॉन्टनल है। फ्लैट फॉन्टनल जो है ये नॉर्मल है, ये किसी भी तरीके का डिहाइड्रेशन नहीं है। दूसरा है मॉइस्ट म्यूकस मेम्ब्रेन, ये भी नॉर्मल है, डिहाइड्रेशन है ही नहीं यहाँ पे। तीसरा लिखा हुआ पेल स्किन कलर, स्किन का कलर पेल होना एनीमिया को इंडिकेट करता है, डिहाइड्रेशन को नहीं करता है। तो ए, बी और सी तीनों ही आंसर नहीं बनेंगे, तो आंसर है डी। जब बच्चे में डिहाइड्रेशन नहीं होता है तो यूरिन आउटपुट सही होता है, जब माइल्ड टू मॉडरेट डिहाइड्रेशन होता है तो ओलिगो यूरिया देखने को मिलता है, और जब सीवियर डिहाइड्रेशन होता है एन यूरिया होता है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे D, that is oliguria. Mild to moderate dehydration का इंपॉर्टेंट सिम्टम है ओलिगूरिया। जब डिहाइड्रेशन सीवियर हो जाता है तो सिम्टम आता है एन यूरिया। तो करेक्ट आंसर है डी। Very good.
Which symptom verify anorectal anomaly into the children? किसी भी चिल्ड्रन के अंदर अगर एनोरेक्टल मालफॉर्मेशन है, एनोरेक्टल एनोमली वहां पे देखने को मिलती है, तो कौन सा सिम्टम एनोरेक्टल एनोमली को वेरीफाई करता है? बच्चे के एब्डोमेन का डिस्टेंशन, बच्चे के मिकोनियम का यूरिन के अंदर प्रेजेंस होना, वॉमिटिंग का होना, ऑल ऑफ द अबव। फटाफट से जवाब लिखिएगा। एनोरेक्टल एनोमली, किसी भी बच्चे को अगर एनोरेक्टल एनोमली है, एनोरेक्टल मालफॉर्मेशन है, तो कौन सा सिम्टम ये वेरीफाई करेगा कि उसको एनोरेक्टल एनोमली हो चुकी है? तो देखिएगा एनोरेक्टल एनोमली जो होती है उसमें ज्यादातर क्या होता है कि बच्चा फीकल मैटर को पास नहीं कर पाता है। एनोरेक्टल एनोमली वाली कंडीशन के अंदर मोस्ट कॉमन जो एनोरेक्टल एनोमली का नॉर्मली रहता है उसमें जो रेक्टम है वो फिस्टुलेट हो जाता है। रेक्टम जो है उसका क्या हो जाता है, फिस्टुला बन जाता है। किसके साथ में? आइदर ब्लैडर के साथ में और विद द यूरेथ्रा और विद द वेजाइना, इस तरीके से फिस्टुलेट हो जाता है रेक्टम। जब ये फिस्टुलेट होता है जो मिकोनियम है वो यूरिन के साथ में मिक्स होके वहां पे बाहर निकलता है। तो जो सब, जो सब, जो सिम्टम है जो वेरीफाई करता है कि एनोरेक्टल एनोमली है, वो सिम्टम है B, that is meconium in the urine. हालांकि अगर स्टूल पास नहीं करेगा तो बच्चे में एब्डोमिनल डिस्टेंशन और वॉमिटिंग हो सकता है, पर एब्डोमिनल डिस्टेंशन और वॉमिटिंग होने के बहुत सारे रीजन हो सकते हैं। तो this, this symptom not verify the anorectal anomaly, but the meconium in the urine is a classical sign for anorectal anomaly और fistula of the rectum with the urethra, with the bladder और विद द वेजाइना। तो बी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है, meconium in the urine. Symptoms या sign of severe diarrhoea into a neonate. किसी भी बच्चे में सीवियर डायरिया हुआ और सीवियर डायरिया की वजह से उसमें क्या होने की संभावना है, डिहाइड्रेशन। तो उसके सिम्टम क्या रहेंगे, सीवियर डायरिया वाले बच्चे में क्या सिम्टम रहेंगे? Vomiting, depress fontanelle, abdominal distension, yellow urine. बहुत इजी क्वेश्चन, आज के सेशन का साइज सबसे इजी क्वेश्चन है कि अगर किसी बच्चे में सीवियर डायरिया होवे तो सीवियर डायरिया के फलस्वरूप उस बच्चे में होगा सीवियर डिहाइड्रेशन, और अगर बच्चे में सीवियर डिहाइड्रेशन होगा तो बेसिकली क्या साइन होगा डिहाइड्रेशन के समय? वॉमिटिंग का संबंध इससे नहीं है, एब्डोमिनल डिस्टेंशन या येलो स्किन नहीं हो सकता, बिल्कुल सही आंसर। फॉन्टेनल क्या हो जाते हैं, डिप्रेस। जब भी सीवियर डिहाइड्रेशन होता है तो फॉन्टेनल कैसे देखने को मिलता है, डिप्रेस। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या बनेगा, बी, कि उस बच्चे में डिप्रेस्ड फॉन्टेनल देखने को मिलेंगे। सीवियर डिहाइड्रेशन, डायरिया डिहाइड्रेशन की कंडीशन में डिप्रेस फॉन्टेनल हो जाएंगे, फॉन्टेनल जो है अंदर की तरफ जो है डिप्रेस हो जाएंगे, संकन फॉन्टेनल भी कहते हैं इसको, एक वर्ड काम में लिया जाता है संकन फॉन्टेनल। तो ये आंसर बिल्कुल करेक्ट है, B is the correct one. Severe dehydration की कंडीशन के अंदर बच्चे में कौन सा साइन देखने को मिलेगा, तो उसका जवाब रहेगा sunken fontanelle.
After birth of a healthy neonate the ductus arteriosus become to. एक हेल्दी नियोनेट में बर्थ के बाद में डक्टस आर्टेरियोसस जो है उसको किस नाम से जाना जाएगा? ऑप्शन लिखे हुए हैं ligamentum teres, ligamentum venosum, ligamentum arteriosum, medial umbilical ligament. Ductus arteriosus को किस नाम से जाना जाएगा? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत ही शानदार, मैक्सिमम पीपल बिल्कुल करेक्ट है। लिगामेंटम टेरिस किसको बोलते हैं? अम्बिलिकल वेन को। अम्बिलिकल जो वेन होती है उसको लिगामेंटम टेरिस के नाम से जाना जाता है। लिगामेंटम वीनोजम बोलते हैं डक्टस वीनोसस को। डक्टस वीनोसस को क्या बोलते हैं? लिगामेंटम वीनोजम, डक्टस वीनोसस। और हमारा करेक्ट आंसर है सी, जो कि बिल्कुल करेक्ट है। लिगामेंटम आर्टीरियोजम किसको बोलते हैं? डक्टस आर्टीरियोसस को, जो क्वेश्चन में पूछा गया है। C is the correct one, ligamentum arteriosum, ductus arteriosus. Medial umbilical ligament जो है वो बोलते हैं अम्बिलिकल आर्टरी को। अम्बिलिकल आर्टरी जो है उसका नाम क्या हो जाएगा? Medial umbilical ligament, umbilical artery को बोलते हैं। अम्बिलिकल वेन को लिगामेंटम टेरिस, डक्टस वीनोसस को लिगामेंटम वीनोजम और डक्टस आर्टेरियोसस को ligamentum arteriosum. So the correct answer is C, ligamentum arteriosum. A 2-year-old child had cyanotic congenital heart disease. The nurse would expect to observe. एक बच्चा है जिसकी उम्र 2 साल है और उस बच्चे को साइनोटिक कंजेनिटल हार्ट डिजीज है, साइनोटिक सीएसडी है, साइनोटिक सीएसडी। द क्या सिम्टम एक्सपेक्ट करते हैं आप? Orthopnoea, an elevated haematocrit, absent of pedal pulse, oedema in the extremities. देखिएगा साइनोटिक सीएसडी का मतलब होता है कि बच्चा जो है उसमें ब्लड जो होता है वो राइट साइड के हार्ट में से, है ना, राइट हार्ट में से किधर मिक्स होगा? लेफ्ट हार्ट में। राइट हार्ट में कैसा ब्लड होता है? इम्प्योर ब्लड होता है। राइट हार्ट में जो ब्लड होता है वो कैसा होता है? इम्प्योर। वो ब्लड किसके अंदर मिक्स होगा? प्योर ब्लड के अंदर। लेफ्ट हार्ट में प्योर ब्लड होता है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। जब इम्प्योर ब्लड प्योर में मिक्स होगा तो उस प्योर को क्या कर देगा? इम्प्योर। और ये जो इम्प्योर ब्लड बॉडी को सप्लाई होगा तो बॉडी में क्या होती है? साइनोसिस। जब बॉडी में साइनोसिस होती है, उस साइनोसिस की वजह से, ऑक्सीजन की डेफिशिएंसी की वजह से बॉडी जो होती है वो अपना एक कंपनसेटरी मैकेनिज्म दिखाती है और बोन मैरो से एक्सेसिव अमाउंट के अंदर आरबीसी का फॉर्मेशन कराती है। जब बॉडी में आरबीसी ज्यादा बनती है उस कंडीशन को कहते हैं पॉलीसाइथीमिया। क्या कहते हैं? पॉलीसाइथीमिया। और ऐसी कोई कंडीशन जिसमें बॉडी में आरबीसी के नंबर ज्यादा होंगे, पॉलीसाइथीमिया होगा, उस कंडीशन के अंदर बॉडी के अंदर हीमोग्लोबिन भी ज्यादा होता है और हीमेटोक्रिट की वैल्यू जो है वो भी क्या देखने को मिलती है? ज्यादा देखने को मिलती है। हीमोग्लोबिन भी ज्यादा होता है और हीमेटोक्रिट की वैल्यू भी क्या होता है? ज्यादा। तो यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है बी, एलिवेटेड हीमेटोक्रिट देखने को मिलेगा। जो बच्चा दो साल का है और उसको साइनोटिक सीएसडी है तो उसके अंदर क्या देखने को मिलेगा? एलिवेटेड हीमेटोक्रिट। तो बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है, an elevated haematocrit is the correct one for the baby with cyanotic CSD. तो ये कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू आज के इस वीडियो लेक्चर के अंदर थे। होप सो आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें, कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव जरूर डालें। आपको वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव जरूर डालें। इसके अलावा एक काम करें, इस चैनल और उस वीडियो को मैक्सिमम लोगों तक पहुंचाने की जिम्मेदारी उठाए। भगवान कृष्ण ने कहा था कि सारथी बने स्वार्थी ना बने। तो देखते हैं आप कितना सारथी बनते हैं, कितने लोगों की खुशी का कारण बनते हैं। करके देखिएगा, बहुत अच्छा लगता है। तो मिलते हैं दोबारा एक नए एमसीक्यू सेशन के साथ में कल इसी समय साढ़े नौ पीएम पे एक नई एनर्जी के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय महाकाल।